तो यह है Jio Vehicle Tracker OBD, इसका जो specifications है वो यहाँ पर दिया हुआ है, इसे basically आपके जो car है, उसका जो ODB port है, उसमें connect करना है, चलिए मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ, वो box के अंदर, तो यह है वो OBD device, जिसे आपको आपका जो car है, उसमें place करना है, इसका जो size है, तिक सकते ह कि काफी बड़ा है, और यहाँ पर कुछ LED notifications है, इसमें eSIM support दिया हुआ है, और यह है connecting points, इसे कैसे install किया जाता है, मैं आपको थोड़ी दिर में बताने वाला हूँ, इसके अलावा box में यह user manual दिया हुआ है, जिसमें आपको installation किस प्रकार से किया जाता है, उसके बारे में जनकरी मिल जाएगी, और यह है warranty card, तो यह देखे, मेरे पास यह VARNA 2019 का model है, और यहाँ पर है OBD option, तो इसे मुझे इस प्रकार से कुलना है, और तो इसके उपर यह actually एक cover लगा हुआ है, auto link का, तो यहाँ पर मैं जो जियो का OBD है, उसे connect कर सकता हूँ, तो यह देखे, यह ह यहाँ पर ports का, उसके साथ में आपको मैच करना है, और इसे मैं connect कर देता हूँ, यह देखे, बड़ी असानी से connect हो जाता है, यह देखे, अब यह connect हो जुका है, और यहाँ पर lights जल रही है, अब बहुत ही important है कि जब आप इसे connect करेंगे, तो जो इंजिन है, वो आफ होना च जियो मोटीव है, इसे पैर करना है, इसीम जो है, वो जो फीचर है, वो एक्टिवेट हो जाएगा, तो इसके लिए मेरा जो registered mobile number है, जियो का, वही मैं यूज करने वाला हूँ, मुझे जो steps है, उसे follow करना है, तो अब मैं जो वही कल है, इसे स्टार्ट करता हूँ, तो यहा कर रहा है, उसके साथ में पैर होने वाला है, यहाँ पर मुझे प्रोसीड करना है, वैसे जो process है, बहुत ही आसान है, अभी यह जो request है, यह submit हो चुका है, जब यह activate हो जाएगा, तब आपको एक SMS आ जाएगा, एक्टिवेट हो चुका है, मुझे अभी अभी message मिला है, तो म blue मतलब की जो signal है, खास करके अगर हम LTE की बात करें, तो वो अच्छा है, green मतलब की बहुत ही अच्छा है, अब यह देखे, green में shift हो गया है, और जो दो blue LEDs आप देख रहे हैं, वो basically एक GPS के लिए, GPS अभी blink हो रहा है, थोड़ी देर में जो lock है वो मिल जाएगा, और जो गठेवे लोग जो हैं, वाइफाय के जरी उसे एकसे कर पाएंगे, तो यहां पर सब कुछ ठीक है, यह जो धकन है, इसे मैं बन कर देता हूं, अब यह जो वर्ना है, इसमें इसमें बन करता हूं, तो यह देखे, यह अच्छी टच कर रहा है यहां तो फिलाल में, जो उप इसमें है, यह ना लगे, क्योंकि इसका जो साइज है, यह काफी जादा है, बड़ा है, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, कि मैं इसे निकाल देता हूं, और मैंने यह स्पेशल टाइप का एकस्टेंशन केबल खरीदा हूआ है, जिसका जो साइज है, देख सकते हैं कि और जो दूसरा एंड है, वो ऐसा है, तो यह जो एकस्टेंशन केबल है, यह आप यह देखें, इस प्रकार से मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, और जो दूसरा एंड है, यहाँ पर मैं यह जो जियो का डिवाइस है, वहिकल ट्राकिंग सिस्टम, इसे मैं फिक्स करता यह देखें, अब important चीज यहां पर यह है, कि यहां पर यह जो device है, as well as यह जो cable है, यह पूरी तरीके से इस system को seal करता है, तो कोई भी metallic part यहां से बहार नहीं आ रहा है, तो अब मैं क्या कर सकता हूं, कि यह जो पूरा का पूरा part है, इसे मैं यहां पर अंदर, इस प्रकार से म में close कर सकता हूं, तो यह देखें, अब यह पूरी तरीके से बंद हो गया है, तो यह जो geo things का application है, यहां पर, मुझे पता चल रहा है, कि जो vehicle है, उसका status कैसा है, उसका current location है, उसके बारे में जानकारी, plus, यह देखें, यह मैंने जितने भी trips किया हुआ है, उसके बारे में जानकारी भी आपको यहां पर मिल जाता है, अगर जो dongle है, उसके बारे में भी जानकारी मिलते है, कहां पर last park हुआ है, उसके बारे में जानकारी, मैं अगर चाहूं तो यहां पर geo fencing भी कर सकता हूं, तो उसके बार अगर vehicle जाती है, तो मुझे notification मिल जाएगा, और यह indication, fault का indications, fuel का log भी है, खास करके अगर आप के पास बहुत सारी taxis है, और आपने जो taxis है, अपने drivers को दिया हुआ है, चलाने के लिए, तो fuel का log है, वो आप यहां पर चेक कर पाएंगे, maintenance का जो details है, वो भी यहां पर आप आड कर पाएंगे, और best चीज यह है कि, जब कभी यह जो वहिकल है, ट्रिप लेता है, तो उसके बार में जानकारी यहां पर आपको मिल जाता है, exactly, location के बार में जानकारी भी आपको मिल जाता है, यह देखें, जो trip मैंने लिया वा था, इसके बार में जानकारी, यहां पर map के जरिए मुझे exactly पता चल जाता है, अगर आपकी वह अगर वहिकल अन है तो यह आपको इंडिकेशन मिलता है कि जो वहिकल है यह लाइव है करण्टली स्पीड कितना है प्लस जो आर्पीयम है इंजिन का वह कितना है तो यह बहुत ही बड़ी आठ ट्रैकिंग सिस्टम है और यहां से आपको एक्जाक्ली पता चल जाएगा कि जो वहिकल है वह कहां पर है तो मैंसे चलाता हूं और फिर देखे कि जो रिजल्स है आप किस तरीके से मॉनिटरिंग कर पाएंगे तो अब देखे यह लाइव ट्रैकिंग कर रहा है वैसे मैं गाड़ी में हूं और जो डिवाइस है यह पतलत की जो स्मार्टफोन है यह भी मेर वहिकल का वो मुझे मैप पर दिख रहा है और जो स्पीड है वहिकल की उसके बारे में जानकारी तो मतलब की खास करके जो जिनके बास बहुत सारी टैक्सिस है उनके लिए बहुत ही बड़ी ऑप्शन है क्योंकि यह अपने हर एक वहिकल की ट्रैकिंग कर पाएंगे और खा द्राइवर को पता है कि आपकी गाडी में यह सिस्टम लगा हुआ है तो वह जो ड्राइवर है अगर इस सिस्टम को निकालने की कुशिश करेगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि यह जो सिस्टम है यह रिमूव हो चुका है तो मतलब यह टोटली तरह से सेफ है और बहुत ही बढ़िया ट्रैकिंग भी करता है आपको पता चल जाएगा कि आपकी कार कहां पर है और इसके लिए अफकोस यह जो बैटरी है वो यूज करता है कार की बट बट ब्लादा बैटरी नहीं लेता है काफी एफिशेंट सिस्टम है यह दिखें यहाँ पर एग्ज करता हूँ उसके बाद में डिखते हैं कि यहाँ पर यह जो दिस्प्ले है इस पर हमें क्या इन्फ मिलता है खासकर की जो स्मार्टफोन हैς उसके ओपर बैटरी के बारे में जानकारी प्लस जो लास्ट ट्रिप मैंने किया था यह वाला trip तो उसके बारे में भी जानकारी यह देखे यह जोटा सा trip मैंने किया था तो उसके बारे में जानकारी यहाँ पर आपको मिल जाएगा तो यह बहुती बढ़िया ट्राकिंग सिस्टम है वहेकल ट्रकिंग सिस्टम अगर आप